आप सभी को मेरा नमस्कार and welcome back to your own channel Dream Dose. <clears throat> सबसे पहले आज आपके लिए जो एक सुपर वीडियो डाला गया पूरा एंशिएंट हिस्ट्री का वन लाइनर, उसके पीडीएफ भी थोड़ी देर के बाद आपके लिए डाल दिया जाएगा Telegram पे। उसको आप वन शॉट में कंप्लीट करोगे, ठीक है। One shot that means one shot, एक घंटा से कुछ आ, मिनट का वीडियो, प्लीज़ उसको आप अच्छे से देख लेना। हमने आपके लिए बहुत ही मेहनत से, प्लस पीडीएफ भी हमने उसको बुक से उस वन लाइनर को निकाला, पर पीडीएफ बहुत ही अच्छे से आपके लिए हमने उसके लिए प्रिपेयर कर दिया है। आज DAY 10, again I am telling you guys, exam होगा और ये जो दो स्टार है ये आपके लिए है। अगर आपके लिए है तो आपको दूसरों से अलग चलना होगा, और वो है आपको कंसिस्टेंसी, फोकस, हर दिन होके पढ़ना है। एक चीज मैं बताता हूं, आप जहां भी बैठते हो, जहां भी पढ़ने के लिए बैठते हो, उसके आगे दो स्टार बना लो, ठीक है। वो हमेशा दिखना चाहिए, आंखों के सामने दिखना चाहिए हमेशा, ठीक है। और आज आप लोग नीचे कमेंट करोगे स्टार, टू स्टार, जितने लोग देख रहे हो, जितने मेरे कोर्स में हो, सब लोग आज नीचे कमेंट करोगे टू स्टार। और ना आपने सामने लगाओगे, अपने सामने लिखोगे नहीं, अपने सामने स्टार बनाओगे और नीचे कमेंट में लिखोगे टू स्टार और सामने बनाओगे अपना जहां भी बैठते हो दो स्टार। इवन जब भी आप पढ़ो, आपको लगे कि नहीं अब नहीं हो रहा है, मुझे और पढ़ने का मन नहीं है, तो क्या करोगे आप, वो दो स्टार देखोगे और फिर पढ़ोगे, ठीक है। सिलेक्शन मुझे आपसे चाहिए। बाकी अब स्टार्ट करते हैं। चलो सबसे पहले हिस्ट्री पे हम लोग जंप करते हैं, ठीक है। हिस्ट्री पे हम लोग जंप करते हैं और देखो हिस्ट्री में कुछ पार्ट जो आपको छूट गया था, जो पुराने वाले हैं, जैसे कि विजयनगर साम्राज्य, उसका वीडियो आपके लिए बना दिया गया, तो आज आप विजयनगर साम्राज्य कंप्लीट करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हिस्ट्री का, ठीक है। हिस्ट्री हिस्ट्री में आज आपको क्या करना है, पहले आप विजयनगर साम्राज्य पढ़ोगे और बहमनी साम्राज्य पढ़ोगे। 1336, 1347 दोनों डेट आपको याद रखना है, क्योंकि 1336 में विजयनगर साम्राज्य और 1347 में बहमनी साम्राज्य, ठीक है। जितने भी उपाधि दिया गया तो वो सब आज आप याद करोगे। विजयनगर और बहमनी से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, आप पहले वीडियो हम देंगे आपको, ठीक है, वीडियो देंगे, प्लस आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाएगा, तो आप वहां से पढ़ोगे। तो पहले आपको वीडियो कंप्लीट करना है जो हम देंगे, प्लस आपको पीडीएफ देना है, ठीक है। ये पुराने वाले, नए वाले जितने वो भी आप इसको कंप्लीट कर लेना, समझ में आपको आ जाएगा, एक सेपरेट टॉपिक है। तो आज आप क्या करोगे, विजयनगर, ठीक है, प्लस बहमनी साम्राज्य, ठीक है, हरिहर बुक्का के बारे में पढ़ोगे, हसुन गंगू, ये सब के बारे में आज पढ़ोगे। ये तो हो गया आपका विजयनगर साम्राज्य जो मध्यकालीन भारत से छूट गया था। आज आप क्या करोगे, ठीक है, आज आप जो करने वाले हो उसके बाद, ठीक है, आज जो आपने मध्यकालीन भारत में आपने लोधी डायनेस्टी तक फिनिश कर लिया, अब जो मैं कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट बताने जा रहा हूं, एफ एनसीईआरटी सार पे जाओगे और एफ थर्टी थ्री और एफ थर्टी फोर। बेहतरीन ये पेज है, एक एक लाइन आप अच्छे से याद कर लोगे और हमेशा ट्राई करना कि चीज़ों को थोड़ा कनेक्ट करके निमोनिक से याद करो, ठीक है। तो पेज थर्टी थ्री में है विभाग, जितने भी विभाग मध्यकालीन में आए थे, जैसे दीवाने अर्ज हो गया, ठीक है, ठीक है, दीवाने बंदगान हो गया, दीवाने कोही हो गया, तो इस टाइप से जितने भी रिलेटेड, तो विभाग वाले जो रिलेटेड जितने भी है आपके, ठीक है, विभाग वाले रिलेटेड वो आप यहाँ से पढ़ लोगे। और मंत्री, कौन से मंत्री को क्या पद दिया गया, तो पेज नंबर तैंतीस एंड चौंतीस एकदम अमृत है, पी जाना है। विजयनगर साम्राज्य प्लस उसका वीडियो एंड पीडीएफ हम देंगे, उसको आपको पढ़ लेना है। प्लस विजयनगर साम्राज्य में पेज नंबर बत्तीस पे जाओगे और एनसीईआरटी सार से कंप्लीट करोगे। तो हिस्ट्री में क्या करना है आपको, पहले विजयनगर साम्राज्य पढ़ लेना, खत्म कर लेना वीडियोस, उसके पीडीएफ दे दूंगा मैं, और पेज नंबर बत्तीस पे जाके एनसीईआरटी सार से भी कर लेना। उसके बाद आप क्या करोगे, पेज नंबर तैंतीस और चौंतीस में जाओगे, विभाग पूरा पढ़ लेना, कौन से विभाग को क्या कहा जाता है और मंत्री को कौन सा कौन सा पद दिया जाता था, कौन से मंत्री को क्या कहा जाता था, ठीक है, समझ में आया। उसके बाद हम लोग अब मुगल में एंट्री करेंगे। मुगल साम्राज्य आपको बताया गया है, आप जहां से पढ़ रहे थे एंशिएंट ये मध्यकालीन भारत, वहीं से आप जस्ट नीचे आओगे आपको वहां से मुगल मिल जाएगा, ठीक है। आज आप कंप्लीट करोगे बाबर से लेके, ठीक है, अकबर तक आप कंप्लीट करोगे, ठीक है। थोड़ा ज्यादा हम लोग करेंगे, ठीक है, थोड़ा ज्यादा करेंगे अभी, ताकि, ठीक है, हमारा हिस्ट्री जल्दी से कंप्लीट होता है, रिवीजन पे हम लोग जल्दी आ जाए, ठीक है। तो जो बाबर और अकबर आप यहाँ से कंप्लीट करोगे, बाबर से लेके आप अकबर तक क्या करोगे, आप कंप्लीट करोगे बाबर से लेके अकबर तक, इसका वीडियो प्लस पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। बाबर से लेके अकबर तक आपको पूरा का पूरा आज कंप्लीट करना है, वीडियो प्लस पीडीएफ। वीडियो कहाँ से देखना है हमने आपको बता दिया है, वहीं से आपको वीडियो जाके देखना है, मेरे वीडियोस वहाँ अवेलेबल है ये वाले, और इसका भी वीडियोस मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। फिर से आपको क्या करना है, थर्टी एट से लेके फोर्टी टू तक, ठीक है, एनसीईआरटी सार में जाना है, वन लाइनर दिए हुए हैं आपको मुगल का, कहाँ से, आपका बाबर से लेके आपका फोर्टी टू तक, अकबर तक आपको वन लाइनर, पहले वीडियो एंड पीडीएफ देखोगे जो हमारे द्वारा दिया जाएगा, उसके बाद थर्टी एट से लेके फोर्टी टू तक आप एनसीईआरटी सार करोगे। एनसीईआरटी सार में जो चार्ट बना के दिया हुआ है पहले ही पेज में थर्टी एट में, उसको छोड़ देना, उसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जो चार्ट बना के दिया वो सब छोड़ देना, बस आप वन लाइनर पे अभी आप फोकस करोगे, ठीक है। क्या करोगे आप, सिर्फ वन लाइनर पे अभी फोकस करोगे, समझ में आया? चलिए बहुत ही अच्छा, हिस्ट्री समझ में आया। सबसे पहले विजयनगर कंप्लीट करोगे, वीडियो प्लस पीडीएफ दूंगा। उसके बाद पेज नंबर थर्टी थ्री थर्टी फोर में जाओगे, क्योंकि आपने मध्यकालीन भारत कंप्लीट कर लिया है, तो थर्टी थ्री या थर्टी फोर में जो विभाग और मंत्री है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पढ़ना है। उसके बाद आप क्या करोगे, मुगल साम्राज्य आज स्टार्ट करोगे, बाबर से लेकर अकबर तक, वीडियो प्लस पीडीएफ मेरे द्वारा आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, ठीक है, आप वहां से पढ़ोगे। और जो आज थर्टी एट से लेकर फोर्टी टू तक फिर से बाबर से अकबर तक आप एनसीईआरटी सार से कंप्लीट करोगे। तो ये हो गया आपका सिर्फ हिस्ट्री का, ध्यान से समझना है, ठीक है।
उसके बाद हिस्ट्री थोड़ा ज़्यादा है आज, एकदम घबराना नहीं, ठीक है। उसके बाद आपको जियोग्राफी या भूगोल में आप बोल सकते हो कि भूगोल में आज आपको क्या पढ़ना है, तो आज आप पढ़ोगे जाना भूगोल वाले में एनसीईआरटी सार में पेज नंबर 23। देखो जो ज्योग्राफी के जितने भी है ना, मैं जैसे ही मैं आपका अनअकैडमी पे मैं आपको बता दूंगा कि कहाँ कहाँ से मेरे फ्री में वीडियोस देखने, ठीक है। बट अभी कुछ पेजेस दे रहा हूँ, उसको आप ध्यान से समझ लो, ठीक है। पेज नंबर 23 में जाओगे और ठीक है, आपको मैं इसको ट्रिक से भी करवाऊंगा, वीडियो में बना के दूंगा आपको, ठीक है। इसमें क्या है आपका, ठीक है, एक में है आपका डैम और दूसरा है आपका जल धारा है, ठीक है। पेज नंबर 23 में एक बार देख लेना, जल धारा ही है, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, ठीक है। तो पेज नंबर 23 जाना, ठीक है, पेज नंबर 23 कंप्लीट करना जो कि आपका ज्योग्राफी में दिया हुआ है, और पेज नंबर 24 छोड़ के पेज नंबर 25 में आना जिसमें आपके बांध दिए हुए हैं, ठीक है। तो बांध वाला और पेज नंबर 23 I think जल धारा है, आप वो कंप्लीट कर लोगे, ठीक है। और इन सबको मैं फिर से बता रहा हूँ, इन सबको मैं फिर से आपको कहाँ से करवाऊंगा, तो आपको मैं ट्रिक से भी करवाने वाला हूँ, ठीक है। कुछ कुछ ट्रिक के वीडियोस मैं अभी भी देते रहूंगा, पर अपने लेवल में बुक्स का एक एक लाइन आपको अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। चलिए, तो आज आपको और प्लस इसमें आपको एक और मिलेगा आपको मिलिट्री एक्सरसाइज, जितने भी एक्सरसाइज होते हैं इसका भी मैं ट्रिक का वीडियो दे दूंगा, चाहे वो युद्ध अभ्यास हो चाहे वो गरुड़ हो, ठीक है। जितना टाइप का जो युद्ध अभ्यास होता है वो स्टैटिक जीके में इसको मैं आपको ज्योग्राफी में कंप्लीट उसको करवा दे रहा हूँ। और जो आ, मतलब एक जो होता है करंट अफेयर्स पे भी आता है, तो करंट अफेयर्स में भी उसको हम लोग करते हुए चलेंगे, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, एकदम घबराना नहीं, कुछ भी पार्ट हम लोग छोड़ने वाले नहीं है, ठीक है। तो पेज नंबर ट्वेंटी थ्री में क्या है आपका लेक्स, ठीक है, लेक्स ऑन झील, लेक्स मतलब होता है आपका झील और जलप्रपात मतलब वाटरफॉल। तो जलप्रपात और झील पढ़ोगे, वाटरफॉल एंड लेक्स पढ़ोगे। पेज नंबर 23 एकदम अच्छे से आराम से पढ़ लेना, बहुत ही प्यार से। फिर से इसको मैं ट्रिक से भी करवा दूंगा, एकदम घबराने की जरूरत नहीं है। पेज नंबर 23 में जाओगे एनसीईआरटी सारे। पेज नंबर 25 में बांध दिया हुआ है, पूरा अच्छे से पूरा बांध आपको पढ़ना है। सिर्फ आपको इजी वाले बांध नहीं पढ़ने, जितने उसमें बांध दिए तो अच्छे से एकदम पढ़ लेना है, ठीक है। तो हाईलाइट करके प्यार से एकदम बैठना, एकदम मस्त होके और इसको कंप्लीट कर लेना है बांध वाले, ठीक है। उसके बाद मिलिट्री एक्सरसाइज का मैं ट्रिक का वीडियो दे दूंगा, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं, ये सब मैं फिर से आपको ट्रिक से करवा दूंगा, बट अभी आप जितना दिया जाता है उसको आपको करना है, ठीक है। तो मिलिट्री एक्सरसाइज भी आपको दे दिया जाएगा इसका वीडियो, ठीक है। तो ये आपको ज्योग्राफी में करना है। उसके बाद हम आते हैं करंट अफेयर्स में, ठीक है। आपको आज मार्च का, ठीक है, पूरा का पूरा PDF दिया जाएगा। आज आप 1 से लेकर 7 मार्च तक करोगे, सिर्फ 1 से लेकर 7 मार्च तक डिटेल में पढ़ोगे जो भी चीज आपको वहां दिया जाएगा, ठीक है। 1 से 7 मार्च तक बस आपको करना है, ठीक है। उसके बाद, ठीक है, उसके बाद जो मार्च का इंपॉर्टेंट डेज है, ठीक है, पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट है मार्च में जितना है आज पूरा का पूरा रिवाइज कर लेना। आप कहीं से भी ये पढ़ सकते हो, यूट्यूब का हेल्प ले सकते हो, मार्च का पूरा इंपॉर्टेंट डेज, ठीक है।
ऐसे मैंने आपको मार्च का करवा दिया है, ठीक है, वो कंसोलिडेटेड वाला में तो मेरा वाला तो हमने आपको करा ही दिया, वीडियो भी दे दिया, बट ये जो है आपको डिटेल में आप करना है, ठीक है, कोई भी लूप होल नहीं छोड़ना है किसी भी तरीके से, ठीक है। तो मार्च का एक से सात तक करोगे, मार्च का इंपॉर्टेंट डेज कर लोगे, या मेरा PDF आप रिवाइज करना या यूट्यूब का आप हेल्प ले सकते हो इंपॉर्टेंट डेज में। और डेली जो अप्रैल का चलता है वो आपको लिखते हुए चलना है, ठीक है। तो ये करंट अफेयर्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, ये आपका हिस्ट्री हो गया, ठीक है। मैथ्स वाले कोर्स में जितने लोग नहीं हो जल्दी से ज्वाइन कर लो, हम तो यही बोलेंगे, ठीक है, विदाउट फर्दर डिले। ऐसा ना हो कि बाद में आप ज्वाइन करो तब तक बहुत वीडियो निकल जाए। कल हमने कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट कंप्लीट किया है, तो आप भी जुड़ जाना। आज compound interest, simple interest, compound interest का पार्ट टू आएगा। एक चीज आप और समझ, जितने लोग भी वीडियो देखते हो कहीं भी किसी भी तरीके का डाउट हुआ क्लियर करते चलना है। पांच मार्क आपका प्री में भी श्योर है और मेंस तो खैर आपको मैथ्स ही करवाएगा, ठीक है। तो ये वाला आज कर लेना, आज part two compound interest simple interest का दिया जाएगा, ठीक है। और स्पीडी का आप सेट लगाओगे आज, ठीक है, स्पीडी का सेट लगाओगे जीएस में 56 से 64 और साइंस में लगाओगे आज, ठीक है, 56 से 64 ही लगाना है, ठीक है, 36 से 40, ठीक है। तो ये जीएस का लगाओगे, ठीक है। स्टेटिक जीके और भी कुछ भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स आज मैं कुछ नहीं दे रहा हूँ, बस आज आपको इतना करना है, ठीक है, सैटरडे संडे, ताकि आप फिर अच्छे से रिवीजन कर पाओ। तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, स्पीडी के करंट, स्पीडी के सेट और आपके करंट अफेयर्स, और आपको जो आज एक वीडियो एक घंटा प्लस का दिया गया, प्लीज़ वो जरूर देख लेना, मेरा मेहनत सफल हो जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ वो जरूर देख लेना, ठीक है, डाल दिया गया। और मैथ्स का आप अगर अभी नहीं जुड़े कोर्स में नॉमिनल चार्जेस रख के आप वो पक्का ज्वाइन कर ले, ठीक है। So thank you so much, study well, study hard, do let me know if you guys any kind of doubt. जो भी स्टैटिक जीके ये सब मैंने थोड़ा स्टॉप किया, पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद वो भी कर लेंगे। और साइंस का भी उसी तरीके से मैं लॉन्ग लॉन्ग वीडियो बनाना स्टार्ट करूंगा, जैसे मैंने एंशिएंट का भी बनाया उसी तरीके से एक वीडियो बनाऊंगा, एक दो वीडियो पूरा केमिस्ट्री के ऑनलाइन करवा दूंगा। So in this way we are going to cover. So thank you so much. Jai Hind.